Welcome back to my channel. हमारे चैनल पे आप लोगों का स्वागत है और आप लोग कैसे उम्मीद करता हूँ आप लोग भी अच्छे होंगे, मैं भी अच्छा हूँ। तो आज हम बात करेंगे जो सॉफ्ट की जब सील कट जाती है, किस प्रकार से सैलरी आती है, बहुत ज़्यादा सैलरी आने की वजह से जो सील को चेंज करना पड़ता है और कुछ कंडीशन में वायरिंग भी चेंज करना पड़ता है। गियर बॉक्स साइड होता है, उसके लिए भी मेरे पास काफ़ी कमेंट्स आए थे। गियर बॉक्स का जो साइड का होता है, सील या बैरिंग कैसे चेंज करें, उसके लिए क्या क्या प्रोसेस होता है।
जब सील कट जाती है तो इस प्रकार से सैलनियाँ आने लगती हैं, बाहर बहुत ज़्यादा हैवी आती है। लेकिन जब ये गियर बॉक्स और बैरिंग के बीच में जो स्लिप होती है, वहाँ से जब सैलरी आने लगे तो ये समझिए बैरिंग के भी ख़राब होने के चांसेस हो चुके हैं। लेकिन जब हम इसको चेंज करेंगे तो आगे आपको मैं बताऊंगा कि यहाँ से सैलरी आखिर आती क्यों है और जो बीच के हैं तो पूरी डिटेल मैं बताऊंगा। तो आइए स्टेप बाय स्टेप इसको जानने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे जो गियर बॉक्स साइड का जब हमें seal change करना है, थोड़ा सा प्रोसेस बढ़ जाता है। और यहाँ पे सबसे पहले क्या काम करना है, एक नंबर पे कैप खोल लेना है। और कैप खोलने के बाद जब कैप हटाएंगे तो जो मोटर की सॉफ्ट होगी बैक साइड में जिधर पंखी लगी होती है वहाँ पे ये ऐसा एक बोल्ट, यही बोल्ट या तो लग जाएगा ऊपर साइड में, तो इसमें चैन पुल्ली के माध्यम से इसको उठा के हटा सकते हैं। और यहाँ पे जो मोटर के जो नट बोल्ट हैं गियर बॉक्स से जुड़ा है, इस पॉइंट को खोल लेना है, क्योंकि ये पूरा सेट ही यदि हम साइड हटाते हैं तो थोड़ा भारी हो जाता है। और ऐसा ज़रूरत नहीं है कि हमको ये मोटर हटाना ही पड़ेगा। यदि आप चाहते हैं ये पूरे सेट के साथ ही मैं हटा लूँ तो आपकी इच्छा। तो यहाँ पे उसके बाद क्या प्रोसेस है कि ये जो पॉइंट दिया हुआ है स्टेटर लिखा है, तो यहाँ पे जो इसके बोल्ट लगे हैं सभी को खोल लेना है। जब सभी बोल्ट को खोल के इस कैप को हटा लेंगे तो यहाँ पे जो चकनट दिया हुआ है ताकि ये गियर बॉक्स बाहर ना आए, शाफ्ट के साथ बना रहे। तो इतना करने के बाद जो आगे एक और स्टेप होता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो जो यहाँ पे ये जो कवर दिख रहा है, जो दोनों का ज्वाइंट होता है, कपलिन, यहाँ से कपलिन खोलना है और कपलिन के नीचे एडजस्टर होता है वो भी खोलना है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। और उसके आगे मैं फिर आपको पूरी सील निकाल के दिखाता हूँ। यहाँ पे थोड़ा सा कम दिख रहा होगा, लेकिन ये पॉइंट आपको जरूर दिख रहा होगा, ये जो पॉइंट है तो इसी के माध्यम से जो गियर बॉक्स को स्टेबल रखने के लिए यानी स्टेट रखने के लिए ये पॉइंट इस्तेमाल किया जाता है। तो इसे भी खोलना होता है और साथ के साथ एक और पार्ट खोलना होता है जो दोनों को कपलिंग ज्वाइंट का काम करता है, जो दोनों गियर बॉक्स को ज्वाइंट का काम करता है। तो यहाँ पे ये जो कवर लगा हुआ है, तो इसी कवर के अंदर जो कपलिन होता है, यानी जो दोनों गियर बॉक्स का जो क्रॉस के माध्यम से ज्वाइंट होता है, चाहे सिंगल मोटर की हो चाहे डबल मोटर की, ये ज्वाइंट रहता है। तो इस ज्वाइंट को, ये कवर को हटाने के बाद ज्वाइंट को अलग करना है, तो उसके बाद गियर बॉक्स को निकाल लेंगे। एक चीज़ का और ध्यान देना है, जब हम गियर बॉक्स को ये पॉइंट खोल के निकालेंगे तो ऑयल ऑयल गिरेगा, तो इसलिए इस जब कैप को खोलेंगे तो उससे पहले ही हमें ऑयल को कम कर लेना है या ड्रेन कर लेना है। तो इतने प्रोसेस के बाद आगे का मैं प्रोसेस आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, इस टाइप के बी एच एस mixer भी हैं, तो उसके भी जो seal change करने का प्रोसेस है, तो उसके जो शाफ्ट के अंदर सील का सिस्टम है इसी प्रकार से होता है। ये आप देख सकते हैं बी एच एस mixer है। तो यहाँ पे बी एच एस mixer में जो बेल्ट से ऑपरेट होता है और यहाँ पे डायरेक्ट गियर बॉक्स से नहीं कनेक्ट होता है।
और जो seal change करने की जो प्रोसेस है, तो जब गियर बॉक्स हटा लेंगे उसके बाद जो बैरिंग का प्रोसेस होता है, तो ये जो हमारी वीडियो है पीछे पड़ी हुई, मैं उसी के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। क्योंकि यहाँ से जो आपका ये चकनट इस प्रकार से खोलेंगे, ये जो यहाँ चकनट खोलना है, तो जो स्टेटर लिखा हुआ जो गियर बॉक्स पे था, तो वहाँ पे भी खोलने के बाद, चकनट खोलने के बाद, निकालने के बाद जो बैरिंग निकालेंगे ना, इसी प्रकार से उस साइड की भी बैरिंग आएगी, पूरी बैरिंग साथ के साथ चली आएगी। और सैलरी जब बहुत ज़्यादा आती है तो बैरिंग में सैलरी चला जाता है, तो जब बैरिंग में सैलरी चला जाता है जिसकी वजह से बैरिंग से साउंड आने लगता है और बहुत ज़्यादा चल गया तो बैरिंग टूट जाता है। और यहाँ से पूरा पुलर का सिस्टम होता है कि आप उसमें बोल्ट डाल के कसेंगे और अपने आप बाहर आ जाएगा। और यहाँ पे आपको जो इस प्रकार से जो ग्रीस की पाइपें लगी होती हैं, कनेक्टेड होती हैं, वो हटाना है। और उसके बाद जो यहाँ से जो सील जिसके अंदर होता है, तो ये पार्ट जो है जो खोल रहे हैं इसके अंदर सील निकलेगा। तो वो जो सील होता है वो पहले डैमेज होता है, फिर सेली जो है वो सील के थोड़े से बाहर वाले एरिया में थोड़ा थोड़ा आता है, फिर उसी पे और चलाते रहते हैं तो फिर वो डायरेक्ट धीरे तक आने लगता है। फिर बैरिंग जो सील का फर्स्ट होता है उसके बाद जो बैरिंग बाद में होता है, लेकिन जब वो ज़्यादा दिन चलता है तो बैरिंग तक आने लगता है सेली। और यहाँ से जो इसको रिटेनिंग कैप को हटाएंगे जो यहाँ से, इस प्रकार से वो भी जो इसके जो जो ग्रीस गन की पाइप का जो होल्डर होता है, यदि नहीं निकालेंगे तो जो जहाँ से बैरिंग का जो जगह होता है उसी जगह से बाकी जो सिस्टम निकलते हैं वो नहीं निकल पाएंगे। और यहाँ पे जो अभी स्लिप निकाले हैं तो ये जो स्लिप होती है इसी स्लिप के अंदर से तो जो सैलरी होती है वो बैरिंग तक आ जाती है। और जो इसको अंदर साइड से खोलने के लिए एक आर्म की खोलने की ज़रूरत होती है, जो लेटरल आर्म होता है उसे खोलना होता है। और यहाँ पे बैरिंग में जो सैलरी जाती है तो आपको क्लीन करने से यदि बैरिंग सेफ है, यदि चल जाता है तो ठीक है, आप उसे चला सकते हैं। और यहाँ से और आगे बात करें तो जो mixer के अंदर जो आर्म खोलना है तो आर्म को खोल लेंगे। तो आर्म को जो यहाँ से खोल के निकाल लेना, उसके बाद जब निकालने के आर्म निकल जाएगा, यहाँ से डस्ट कैप हाफ को खोल लेना है। जब डस्ट कैप हाफ खोल लेंगे तो जो सील जिस रिटेनिंग में लगता है, रिटेनिंग में, तो यहीं से निकलेगा काउंटर पार्ट में। तो यहाँ से जो काउंटर पार्ट निकलेगा, काउंटर पार्ट रिटेनिंग रिंग, तो इसी में जो सील लगेगा। तो यहाँ से इसको अंदर साइड से ठोकने से बाहर निकल आएगा। और बाहर निकलने के बाद इसमें देखिए सील जो है वो डैमेज कंडीशन में है, तो इसीलिए जो सेल है बाहर साइड में आ रही है। जो सील इंस्टॉलेशन का काम होता है यहाँ से शुरू हो जाता है। इसमें जो हाउसिंग है, जो बैरिंग की हाउसिंग है, इसमें हम ऑयल सील बैठा लेंगे क्योंकि वो नीचे साइड में आता है। इस प्रकार से बैठाने के बाद बैरिंग लगा देंगे। बैरिंग ये वही है जो हमने निकाला है। उसके बाद काउंटर पार्ट में जो हम यहाँ पे सील बैठाएंगे, जो मेन सील होती है यहीं होती है। और यहाँ पे भी ओरिंग लगाने के बाद इस प्रकार से इसको कंप्लीट करके बहुत आराम से बैठाना होता है, नहीं ये बहुत जल्दी सील निकल जाता है। तो यहाँ पे स्लाइडिंग सील लगाने के बाद जो इसके बाद यहाँ से भी ऑयल सील लगा लेंगे। तो इसके बैठाने का जो प्रोसेस होगा, तो यहाँ काउंटर पार्ट जो जो इसके अंदर इस प्रकार से लगाएंगे। और मेन यही होता है जो आपका कंट्रोल करता है कि सैलरी बाहर ना आए। तो इस प्रकार से इसे ईजिली आराम से सही से लगाना है। यदि स्किड कर गया या आप बैठाने में एक साइड के बोल्ट अप डाउन कसेंगे तो भी ये सील बैठाते समय भी कट जाता है।
तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान देना है। और ये जो बस आप front side gear box side बैठाइए या आप तो बैक साइड बैठाइए, जिस साइड गियर बॉक्स नहीं लगा होता है mixer में, प्रोसेस सेम होता है, सिर्फ गियर बॉक्स उतारने का ही प्रोसेस डिफरेंस होता है। सिर्फ जो गियर बॉक्स एक साइड गियर बॉक्स मोटर जो उसकी कपलिंग है वो उसको छोड़ दें तो दोनों साइड में कोई डिफरेंस नहीं है, आप सील बिल्कुल इजीली चेंज कर सकते हैं। जो समय है थोड़ा सा गियर बॉक्स साइड में जो गियर बॉक्स हटाने का जो समय है वो थोड़ा ज़्यादा लग जाता है। तो यदि आप जो इसको लगाते हैं तो वन डे प्लस का प्रोसेस हो जाता है, एक दिन में भी हो सकता है, एक दिन से ज़्यादा भी समय लग सकता है। तो लगभग लगभग मान के चलिए तो एक दिन में यदि आ, सही से काम हुआ तो हो भी जाता है। और यहाँ पे जब हम इसको टाइट करते हैं, रिटेनिंग कैप को यहाँ से जब लगा के टाइट करते हैं, इसको आपको गैप को मेंटेन करना है, इसको बहुत ज़्यादा टाइट कर देंगे तो सील बाहर निकल के अंदर स्किड कर जाएगा। जब आप उसको फिर से चलाएंगे तो दो चार दिन में या एक दो दिन में ही सील सेल सील से सेली फिर से बाहर आने लगता है। और इस प्रकार से सब कुछ लगाने के बाद लास्ट में इसमें हमें बैरिंग लगाना है। तो जो बैरिंग लगाने के बाद इस प्रकार से जब हम इसमें कैप लगाएंगे तो जो कैप लगाने के बाद ये कंप्लीट हो जाता है। लेकिन जब गियर बॉक्स साइड का जब हम करेंगे तो यहाँ पे हमको गियर बॉक्स भी फिट करना होता है। और यदि हम यहाँ थोड़ी डिफरेंसेस की बात करें तो जो यहाँ पे शाफ्ट में जो सील लगती है या बुश कहिए, जो स्पेस मेंटेन करने का काम करती है सील और बैरिंग के बीच में, तो ये फ्रंट और बैक में यानी गियर बॉक्स साइड में अलग हो सकती है और बैक साइड में अलग। वही कंडीशन बैरिंग का भी होता है, डिफरेंस भी हो सकता है, सेम भी हो सकता है। तो इस प्रकार से जो सील चेंजिंग का प्रोसेस होता है, तो गियर बॉक्स साइड हो या नॉन गियर बॉक्स साइड हो, तो इस प्रकार से कर सकते हैं।
और सील निकालने और लगाने का कंप्लीट वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा दिया गया आज का इन्फॉर्मेशन आपको समझ में आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। धन्यवाद।